दोस्तों इंडिया में बहुत से लोगों के लिए PUBG उनकी पहली मिल्टि प्लेयर गेम थी जिसने आते ही सारे गेमिंग मार्किट को बड़ी बुरी तरह से हिला दिया थी फिर चाहें छोटी छोटे बच्चों से लेकर बड़े यंग एज के लोग सभी इस गेम को बहुत पसंद करते हैं और तो और कई जगां से तो ये भी खबरे सामने आने लगी कि इस गेम के चकर में कई बच्चों ने तो अपने माता पिता के बैंक काउंट ही खाली कर दिया थी PUBG गेम में आज भी लगबग हर रोज चार करोड से भी ज़्यादा लोग इस गेम को खिलते हैं दोस्तों दुनिया पर में हर रोस कई हजारों गेम्स रिलीज होती हैं जिन में से PUBG से भी बेहतर कई गेम्स हैं लेकिन अब सवाल उठता है कि PUBG गेम में ऐसा क्या है जो कि पूरा भारती से इतना ज़्यादा पसंद करता है आज की इस वीडियो में हम पूरी बात जाने वाले हैं लेकिन दोस्तों अगर आप भी एक PUBG फैन है तो वीडियो को वन तक जरूर देखिए और कमेंट बॉक्स में फैन और PUBG जरूर कमेंट कीजिए और साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को जरूर पैस कीजिएगा PUBG गेम ने आज 2.8 बिलियन डॉलर या कहें 21,000 करोड से भी ज़्यादा की कमाई कर लिया और PUBG की इतनी ज़्यादा कमाई होने का पहला कारण है उसकी टाइमिंग PUBG का सबसे बड़ा यूजर बेस भारत ही है और PUBG गेम ऐसे समय में इंडिया में लॉंच हुआ जब जीयों का नेटवर्क घर गर तक पहुंच चुका था जिसके चलते हर एको एक अच्छा नेटवर्क मिल चुका था PUBG जैसे गेम्स खेलने के लिए पहले के टाइम में आपको कम्प्योटर या प्लेस्टेशन होना ज़रूरी था लेकिन अचानक से भारत में मुमाईल्स का ट्रेंट भी चेंज हो गया था और हर किसी के पास एक बड़िया स्मार्टफॉन भी मौजूद था और इन चीजों को देखते हुए PUBG ने भी अपना मॉबाइल वर्जन रिलीज कर दिया साथ ही PUBG एक प्री गेम थी और किसी भी प्लेयर को इसे खेलने के लिए कोई पैसा नहीं देना पड़ता था और उस टाइम हर किसी ने इसे डाउनलोड करके खेलना शुरू कर दिया और अगर आपने एक बार PUBG डाउनलोड करके खेलना शुरू कर दिया तो PUBG अपने हुक मोडल को एक्टिवेट कर देती थी तो PUBG ने उन्हें फ्री में ये गेम दी इसके बाद अब लोगों के दोस्त भी PUBG खेल रहे थे तो उन्होंने अपने दोस्तों को भी ये गेम खेलने के लिए इन्वाइट किया लेकिन दोस्तों अगर PUBG में आपके दोस्त ये गेम नहीं भी खेल रहे हैं तो हर दिन PUBG में सिर्फ login करने पर ही लोगों को एक free में daily reward मिलता था जिसे लोगों को इस game में enter होने का एक लालच मिलता था और एक बार game में enter होने के बाद ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि लोग इस game को ना खेले और तो और दोस्तों जब आप PUBG game को खेलना शुरू करते हैं तब आपको इतना नहीं पता होता कि आपको कौन सी गंस मिलने वाली है और सबसे बड़ी बात आप ये भी नहीं जानते कि आप game भी जीतने वाले हैं या नहीं और अगर आपको game जीत भी जाते हैं तो PUBG का algorithm जान बूच कर आपको ऐसी प्लेयर्स के साथ next round में बेजेगा जिनकी खेलने की power और skills आपसे कई गुना ज़्यादा है ताकि आप उस game में हार जाएं जिस काने से लोग दोबारा उस game को खेलना शुरू कर देते हैं और कुछ लोग तो कई घंटों तक game खेलते ही रहते हैं PUBG ये भी ध्यान रखती है कि आप game खेलते हुए हार जाएं और लगातार 3-4 games हारने के बाद आपको वो week players के साथ अगले round में बेजती है ताकि आप PUBG खेला ना चोड़े और लगातार game को खेलते ही रहें PUBG गेम खत्म होने के बाद आपको आपके teammates के साथ उसी team में रखती थी ताकि आप बिना कुछ सोचे समझे next round भी खेलें ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे Netflix का एक episode खत्म होते ही दूसरे का चालू हो जाना ताकि आप कभी भी Netflix से बाहर ना जाएं PUBG ये कभी न खत्म होने वाला game है दोस्तों जिसमें आप जितने चाहिए उतने round खेल सकते हैं और तो और एक ये भी कारण है जिसके वज़े से लोगों को PUBG का addiction होने लगता है और वो है आपका इसमें investment आप PUBG खेलते हुए अपना level बढ़ाते रहते हों जैसे bronze से silver, silver से gold और gold से platinum इस कारण से आपको लगता है कि जब आपने इस game में इतनी ज़्यादा मिहनत की है तो इसे छोड़ाई क्यों जाए आपके level के साथ साथ आपके rewards भी बढ़ते रहते हैं जिससे आपका investment और reward भी increase होता रहता है और इसके वज़े से भी लोग PUBG खेलना बंद नहीं कर पाते हाला कि असल जिंदगी में इस चीज की कोई value ही नहीं जैसे के सालों से लोगों ने इस PUBG गेम में अपने level और rewards बढ़ाए होते हैं वो चीज उनकी एक तरीके से investment बन जाती है जिसके वज़े से लोग इस गेम को delete नहीं कर पाते और अचानक से PUBG गेम को delete कर देना उन लोगों के लिए जैसे उनकी सारी investment के उपर पानी फिर देने के बराबर वैसे तो दोस्तों ये कमाल की strategy है जिसने PUBG को grow करने के लिए काफी help की है लेकिन समय समय पर ऐसे भी खबरे आती हैं कि ओवर गेम खेलनी की वज़े से बच्चे डिप्रेशन में चले गई हैं लेकिन दोस्तों क्या आप भी PUBG खेलती हैं और अगर खेलती हैं तो आप कौन सी लेवर पर हैं कोमेंट करके जरूर बताइए और इसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर पैस कीजिए